हलो दोस्तों दिवा फिर साब का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ विश्यू तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि गूगल डॉक्स में चेक बॉक्स कैसे बनाते हैं गूगल डॉक्स में मैं अलड़ी 12-13 वीडियो बना चुका हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन में प्ले लिस्ट का लिंक है आप वहां जाकर उसको देख सकते हैं चेक बॉक्स हम दो तरीके से बना सकते हैं एक नॉर्मल चेक बॉक्स बना सकते हैं और एक कलर फुल चेक बॉक्स बना सकते हैं तो दोनों आज के इस वीडियो में समझेंगे तो जैसे कि आपके सामने गूगल डॉक्स का पेज ओपर आप देख रहे हैं अब माल दीजे कि मुझे यहां पर check box लगाना है, तो एक तरीका क्या है, यहां पर देखिए, इस जगें पर यह रहा bullet list का option आपको यहां पर दिख रहा है, जब आप इस पर click करेंगे, तो नीचे देखिए, यहां पर boxes का option है, ठीक है, इसमें लेकिन check नहीं लगा है, अभी हम समझेंगे कि check कैसा लगाते है, तो जब आप इस पर click कर देंगे, तो यह उसके side में यह देखिए, जो हमने number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 लिखा है, इसके side में यहां पर देखिए, यह add हो गया, आप माल दीजे कि हमें यहां पर check लगाना है, तो हमें simple इसको select करना है, जिस पर भी आप लगाना चाहते है, अगर सिफ एक पर लगाना चाहते है, तो सिफ एक को select करिए, राइट क्लिक करिए, और आपके सामने यह रहा check का option, ठीक है, यह रहा check का option, बस इस पर click कर दीजे, और यह देखिए, यह check हमारा लग गया, तो यह था normal check, इसमें कोई color नहीं है, अब अगर अगर हमें color पर लगाना है, color check box बनाना है, तो हमें क्या करना होगा, हमको जाना होगा insert में, उपर देखिए, insert का option यहाँ पर आपको दिख रहा, insert, इस पर click कर दीजे, और नीचे जाना है special character में, यह रहा special character, ठीक है, special character पर click कर दिया, तो यह special character का box आपके सामने यहाँ पर open हो गया, ठीक है, अब यहाँ पर हमको, यहाँ पर जो search by keyword लिखा है, जो simple check लिखना है, c-h-e-c-k, जैसे हम यहाँ पर check लिखेंगे, तो आप देखेंगे, यह देखेंगे, left hand side में आपको सारे option आगए, यहाँ पर बहुत तरीकी की option आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक में